पहले हम लोग थोड़ा सा Joseph Conrad के बारे में जान लेते हैं। Joseph Conrad जो है ये 3 दिसंबर 1857 में पैदा होते हैं और इनकी डेथ जो हो जाती है वो 3 अगस्त 1924 में इनकी डेथ हो जाती है। ये इंग्लिश नॉवलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और मोस्ट फेमस राइटर किस बेस पे हुए थे? अपने मोस्ट फेमस वर्क्स की बेस पे, जिनमें पहला नाम आ जाता है Lord Jim का जो कि 1900 में पब्लिश हुआ था, सेकंड नोस्ट्रोमो का जो कि 1904 में पब्लिश हुआ था, थर्ड The Secret Agent का जो कि 1907 में पब्लिश हुआ था और फोर्थ जो कि नोवेला है Heart of Darkness 1902 में पब्लिश हुआ था। Heart of Darkness एक जो है ना वो नोवेला है। नोवेला किसे कहते हैं? नोवेला उस पीस ऑफ राइटिंग को कहते हैं जो शॉर्ट स्टोरी से लंबा हो और नोवेल से छोटा हो। तो Heart of Darkness बेसिकली नोवेला है क्योंकि ये शॉर्ट स्टोरी से तो लंबा है लेकिन एक नॉवल से छोटा है। अच्छा, उसके बाद जो है ना इनको अर्ली मॉडर्निस्ट माना जाता है। हालांकि इनके वर्क्स के अंदर हम लोगों को नाइनटीन सेंचुरी के एलिमेंट्स नज़र आते हैं, जैसा कि रियलिज्म का एलिमेंट इनके वर्क्स में दिखाई देता है, लेकिन फिर भी अपने नैरेटिव स्टाइल के और एंटी हीरोइक टेक्निक की बेस पे ये मॉडर्निस्ट कंसिडर किए जाते हैं। और इनके नैरेटिव स्टाइल और एंटी हीरोइक टेक्निक को बहुत से ऑथर्स ने क्या अप्रिशिएट किया है और बहुत से फिल्म्स ने इनके जो वर्क्स हैं उनको अडॉप्ट किया है अपनी जो फिल्म्स की प्रोडक्शन है उसके अंदर।